कर दो करने वाले हैं दूसरा फाइलम इसको कहते हैं पॉरिफेरा आपने देखा होगा स्क्रब यूज करते हैं या स्पॉंज कह जते हैं तो स्पॉंज होता क्या है और बैसिकली आता कहां से है तो इस फाइलम मेरे हैं नेमल किंडम के अंदर कि यह जो पहला मॉल्टी स्वडीर लेवल ओज़ो शुरू हो रहा है तो यह स्पॉंज कहां मिलते हैं और इनके basic characters क्या होते हैं और इस unit में हम ये भी देखने वाले हैं कि इसको अलग लग types हम कैसे classify कर सकते हैं और एक बहुत important चीज जो हम इसमें देखने वाले हैं वो ये है कि इनका एक characteristic feature होता है कि ये water vessel system होता है इनके अंदर तो हम ये देखने वाले हैं कि ये water vessel system basically कितने टाइप का होता है या कितने इस basis पर हम इसको कैसे classify कर सकते हैं और ये कैसे काम करता है तो थोड़ी बहुत हम anatomy भी देखेंगे कि कि किसी भी cycle की या sponge की sponges की जो basic anatomy होती है types of cell होते हैं तो जैसे मैंने आप से कहा कि ये multi cellular होते हैं तो किस type के cells इसमें मौझूद होते हैं उनका काम क्या होता है और उसके लावा हम थोड़ा बहुत इसके uses के बारे में भी इस lecture में देखने वाले हैं तो जैसे हमने पिछले units में हमने सुरू कर रखा था हमने basic characters हम लेते हैं उसके बाद हमसका classification लेते हैं और उसके बाद हम सुरू करते हैं कि उसके अलग अलग जो एक specific characteristic feature है उस feature के बारे में हम जानते हैं तो इस lecture का भी यही performa रहेगा यही content रहेगा लेकिन मैं चाहता हूँ कि उससे पहले हम थोड़ा सा पिछला recap कर लें और देख लें कि हमने पिछले lectures में क्या किया हुआ है और किस तरीके से यह अलग है और उससे और कैसे यह अलग एक एक अलग category बन जाती है बहुत से authors बहुत से biologist इसको पहला फाइलम मानते हैं और प्रोटिस्टा को एक अलग सब किंडम गा कि उसको एक category मिली भी है सब किंडम की तो उसको प्रोटिस्टा को जो है वो अलग से माल लेते हैं एक प्रोकरियोर्स पर माल लेते हैं तो हम लोग सुरू करने वाले हैं आज फाइलम पौरिफेरा से लिए सुरू करते हैं lecture तो जैसे मैंने आपको बताया कि किंडम के अंदर फाइलम पौरिफेरा है और हम देख सकते हैं यहां पर बहुत सारे स्पॉंजर्स और इससे पहले हम सुरू करते हैं कि पिछले लेक्चर में क्या किया था जैसे हमने पिछले लेक्चर में देखा था कि 5 किंडम थे मोनरा प्रोटिस्टा फंजाए इसके लावा इनके different specific organs होते हैं जिनसे कि यह well developed organs होते हैं और specialized body organs होते हैं तो इस तरह के हम देखते हैं कि जैसे हम आगे किंडम में बढ़ते रहते हैं तो उनका जो multi-cellularity उनके specialization है वो बढ़ता रहता है कुछ example भी हमने देखे थे इसके लावा हमने यह देखा था कि हम कै इसको classify करते हैं species आता है भी जीनस आता है family, order, class, phylum, kingdom और इसके लावा हमने एक broad view देखा था कि animal kingdom को हम कैसे classify कर सकते हैं तो इसके हमने देखा था कि पहली जो sub kingdom और phylum थी वो protozova थी जो की unicellular होते हैं और multicellular जो लेबल सुरू होता है जो animals होते हैं उनको metazoba गयते हैं ज जिनके बारे में हमने पीछले लेक्षर में देखा था अब हम सुरू करने वाले हैं अगले वाले section को क्योंकि यहां पर आने के बाद metazoba आने के बाद दो इंफ्राक्रिंडम आती हैं एंड्रो जोवा और पैरा जोवा में सबसे पहले आते हैं पौरी फेरा पौरी फेरा के से अलग-अलग evolution अलग-अलग classes में अलग-अलग phylum का हुआ है और कैसे वो निकले हैं silomates के बेस पर फिर अलग-अलग हुए यह silomate है और उनकी lateral symmetry कैसी है bilateral symmetry है तो उसके बेस पर भी उनका classification होता है तो इस तरगी चीज़ें हमने पिछले lecture में देखी थी इसके लाबा हमने प्रोटो-जोन के बारे में अलग-अलग classification देगा था और हमने देखा था कि यह चार classes में किवाड़ होते हैं राइजर बोड़ा, मैस्टिपोफोरा, स्पोरोज़वा और चीलिये का इसके कुछ examples भी हम लोग उने देखे थे अलग-अलग अब शुरू करते हैं आज की class जिसका नाम है polyfera, phylum polyfera शुरू करते हैं और सबसे पहले शुरू करते हैं इसके general characters के बारे में इस phylum की specialization है कि यह सारे के सारे aquatic होते हैं यानि कि यह पानी में ही पाई जाते हैं और ज्यादा तर यह marine होते हैं श्रीफ एक ही family होती है spongy जो की fresh water ना पाई आती है अन्य था यह सारे के सारे मराइन होते हैं यानि कि खारे पानी ना पाई आते हैं और यह society or secondary होते हैं यह मतलब कि यह movement नहीं करते हैं यह एक ही जिगब पर रहते हैं और plants की तरह grow करते हैं और इनका body का जो shape होता है वो waste यानि की गुलदस्ते जैसा shape होता है इनका और cylindrical जैसा shape हो सकता है और जो symmetry होती है वो या तो यह asymmetrical होते हैं या फिर readily symmetrical होते हैं बोडी surface में इनके बहुत सारे pores होते हैं इसलिए इनको क्या कहते हैं इनको पौरी फेरा कहते हैं पोर्स होते हैं इनकी body में बहुत सारे जिनको की हम austeia कहते हैं और उन बहुत सारे pores के बाद एक cavity होती है अंदर में और cavity जहां खुलती है उसको हम कहते हैं ऑसकु इनकी बोड़ी होती है, वो छी र होती है और डिपलोब्लास्टी कि निमें एक्कैक्टोड должно होती है और उनसे में की इनके ग्रकैक्ट खेयर है, वहें बमसे में हैं और इस Volvo कई ग्रहन की ऩते है वहें में को जाीनिघ कैनाल होती है वो कोईनोसाइड से लाइंड होती है और इनका क्लासिफिकेशन भी हम कर सकते हैं तीन टाइप में कि स्पॉंजीन फाइबर का बना हो तो एक कैटेगरी होगी कि सिलिकन speculates के बना हो तो दूसरी हैं और कैल सीरेस याथिके लाइं का बना हो तो सिक्यूल होगी इंके तर बारे पहल बताशनाव होती बारे सीक्रिक बेसिकलेसे इंको स्रॉक्चर देते हैं उनका इंगे में स्पोर्ट करते हैं Mouth absent होता है इनमे Degestion जो होता है Intracellular होता है Cell के अंदर होता है Exculptory और respiratory organs जो होते है वो absent होते है Totally absent होते है और Water Canal शिस्टम से पुरा काम इनका चलता है Nervous और Sensory Cells जो होते है वो differentiated नहीं होते है और sponges की एक और characteristic feature यह है कि यह Monocious होते है मनुशिस होते हैं मतलब कि इनके जो sex होते हैं वो बिल्कुल separate होते हैं male female अलग लग होते हैं तो reproduction asexual भी होता है और sexual method से भी होता है इनका asexual reproduction जो होता है वो bird से या germination से होता है और sponges जो होते हैं उनमें high power of regeneration होती है क्योंकि आपने देखा होगा कि हाइटर के एक्जाम पर हम देखते हैं साइपंका देखते हैं कि इनमें जो regeneration होती है बहुत ज्यादा होती है sexual reproduction जो होता है वो ova से या sperm से होता है और fertilization internal होती है लेकिन खास बात यह है कि cross fertilization होती है जो कि एक rule है कि cross fertilization होगा ही होगा cleavage जो होता है वो holoblastik होता है holoblastik क्या होता है उस cleavage को holoblastik कहते हैं जहांपर कि पूरा का पूरा जाइगोर जो है वो blastomir form करता है development indirect होती है जिसमें कि एक free swimming larva, siluted larva होता है वो silia होता है movement के लिए, locomotion के लिए जिसको हम MP blastula या parenchymula भी कहते हैं और organization जो होती है sponges की उसको तीन main type से हम लोग divide कर सकते है एस coin type, sy coin type और leekonoid type यह इस basis पर है कि उनका structure है वो कितना simple है यह कितना complex है अभी हम देखेंगे इसको as coin type यह होता है वो सबसे simple होता है और leekonoid type सबसे typical होता है specules के हम बात कर रहे थे जैसे तीन रगार के specules होते हैं siliceous, calcorous और collagen या फिर sponges से बने हुए specules और यह specules जो होते हैं वो mess work बना कर support करते हैं पूरी body को यह आप देख सकते हैं कि किस तरह के से यह पूरी body पर mess इनका बना हुआ है और यह कैसे इनको एक structure प्रोवाइड करते हैं classification की बात करते हैं अभी तक हमने characters की बारे में देखा कि इनके body में पूरे pores होते हैं और और ऑस्कुला होता है तो इस तरह की characters हमने देखें अगर इनको classify करने की बात आए specules की जिसे में आप से बात करें तो specules की basis पे अगर इनको हम classify करें तो इनको हम तीन category में divide कर सकते हैं calcaria, demos spongia और hexagonaliga यह तीन category हैं जिसमें की हम इनको divide कर सकते हैं सबसे पहले हम देखते हैं calcaria को कि calcaria calyx जो latin word है calyx का मतलब होता है line इसको हम calcium spongy भी कह देते हैं calcium spongy calyx मतलब lime होता है और Greek में sponges मतलब होता है sponge तो line sponge भी इनको हम कह देते हैं normally इनका जो skeleton होता है वो एक calcaria specule से अलग होता है जो कि mono axon हो सकते हैं एक मुखी या tetra axon हो सकते हैं tetra axon specule जो होते हैं वो अपना एक axon एक रेख होकर वो triage भी बन सकते हैं यह solitary होते हैं जातर या colonial भी हो सकते हैं solitary मतलब वो एक ही रहेगा एक individual एक जगर रहेगा या colony भी हो सकती है कि बहुत सारे individuals एक सांथ कुछे में रहते हैं body का जो shape होता है वो waste की तरह होता है जो table के उपर रखने माला गुल्दस्ता होता है तो उसको waste की तरह होता है या cylindrical भी हो सकता है और यह asconoid type भी हो सकते हैं psychonoid type भी हो सकते हैं यह types अभी हम देखेंगे यह types होते क्या है ज्यातर इनका जो color होता है वो बहुत dull color होता है अगर आप देखें sponges multi color में आते हैं बहुत बड़े अबड़े कलर में समंदर के निचे पाए जाते हैं लेकिन यह जो class है इस class के जो species हैं वो ज्यादातर dull colored होती हैं या yellow shade की होती हैं और 15 cm से छोटी size की होती हैं यह और यह shallow जो कुछ example है लुकोसलेमिया, कलेतरीनिया, साइकन या स्काइफा जिसको हम कहते हैं और ग्रेंट्थिया तो यह कुछ example है इसके अगर हम दूसरी glass की बात करें तो जिसको हम हैलो स्पॉंजी भी कह देते हैं हैलो स्पॉंजी हैलोस Greek इसका अर्थ होता है ग्लासी यह ग्लास की तरह दिखते हैं, ग्लास पॉंज भी हम कहा देते हैं और इनका जो स्केलेक्टन होता स्पॉंज का बना होता है जो की क्द्राइग्जोर मिष्भ द ए में कुछ स्पॉंज में इसकॉश स्केलेक्टन भी कभी कभी कश संसमें, और कोई epidermal epithelium इनके अंदर नहीं होती है यह इनका एक characteristic feature है कुरनिसाइट्स जो होते हैं वो finger shaped chambers में line up होते हैं और यह जातर cylindrical या funnel shaped होते हैं और deep tropical seas में यह पाई जाते हैं और एक मीटर तक की यह growth कर सकते हैं इसके कुछ example है यूपलेक्टेला, और फॉर्णेरा, हाईलोनेमा और फेरोनेमा तो यह कुछ इसके example हैं जैसे आप इन pictures में भी देख सकते हैं इनका structure होता है वो glass की तरह होता है इसलिए इनको हम glass sponges भी कहते हैं अगली class की ओड़ चले हैं तीसरी class जो है वो है आपकी dermos spongia dermos का मतलब Greek में होता है frame और sponges का मतलब होता है sponge तो इनका structure होता है वो एक frame की तरह होता है इसलिए इनको dermos spongia कहते हैं और इस category में सबसे ज़्यादा number of species पाए जाते हैं sponges के और यह large size होते हैं solidarity भी हो सकते हैं और colonial भी हो सकते हैं एक साथ भी हो सकती हैं और individual अलग अलग भी यह रह सकते हैं skeleton जो होता है या तो spongian fiber का बना होता है या spongian fiber और siliceous picules का मिलकर बना होता है और यह यह भी हो सकता है कि उनके अंदर कोई skeleton हो ही ना यानकी कोई spicules ही ना हो उनके अंदर और उनके जो spicules होते हैं यह characteristic feature है कि वो कभी भी six red नहीं होते हैं और वो mono axon होते हैं या फिर tetra axon होते हैं और उनको हम differentiate कर सकते हैं mega और micro scalars के रुप में जो बड़े वाले होते हैं उनको हम mega scalars कहते हैं और small वालों को small micro scalars कह देते हैं body shape जो होती है वो irregular होती है और canal system जो होता है water canal system जो इनका characteristic feature है पूरी polyfera का वो leucon type होता है और generally यह पूरे marine होते हैं और कुछ fresh water forms भी इसमें पाए जाते हैं इसके एक्जामपल है ऑस्करेला हैली सेरका spongyla बहुत famous एक्जामपल है you spongyla hippo spongyla तो यह कुछ एक्जामपल है और यह जो class है इसमें बहुत अलग-अलग variety के colorful sponges आपको देखने को मिलेंगे अगर हम बात करें water flow की sponges के थुरू कैसी होती है तो हम देख सकते हैं कि जो आपके right दाएं हाथ के साइड में जो picture है उसमें आपको साब-साब ओस्कुलम दिखाए दे रहा है इक broad opening इक बड़ी opening वह आसकुलम है आसकुलम से पानी बाहर आता है और जो quinacide से body surface है बाड़ी सरफेस से पानी आसकुला से अंदर जाता है और इसके बाद फिर ये अंदर जो cavity है उसके अंदर जो बीचों बीच कैविटी होती है उस cavity के होते हुए औस कुलम से बहार निगल जाती है तो इसको detail बगर हम देखें water इन यहां से हुआ water आओके यहां से आया और यह जो आप देख रहे हैं यह औस कुलम है अब इसके बेश पर हम canal system के बेश पर भी classification कर सकते हैं sponges का तो basically इसको हम तीन टाइप में किवाड़ कर सकते हैं ascorn, sicon और leucon जैसे जैसे हम आगे वो बढ़ते रहते हैं तो इनका surface area बढ़ता रहता है सबसे simple जो होता है वो ascorn होता है जिसमें कि आपके oscula से पानी आता है और osculum से निकल जाता है spongosil cavity में होते हुए तो यह बहुत ही simple तरीकी का आपका जो sponges होते हैं वो इस category में आते हैं उसके बाद यह दूसरी category आती है वो थोड़ी सी से complex होती है तो तीसरी वाली सबसे complex होती है लिकॉन तो साइकॉन का नाम साइकन से मिला हुआ है इसके example साइकन है अभी इसको हम डेटेल में देखते हैं कि यह तीन category कौन कौन सी है तो सुरू करते हैं एसकोनाइट टाइप से कि एसकोनाइट टाइप में जो पानी का मूमेंट होता है वो बहुत ही यह सबसे simplest form of type होता है on the base of water vascular system की simplest type of water vascular system है जो आपकी dermal austria है वहां से पानी एंटर करता है और ultimately यह जो आपकी spongosil cavity में जाता है और spongosil cavity से ausculum से होते भी यह बहार निकल जाता है तो इसका जो water flow का current का course है कि यह जो रफ्ता है वो exterior से in current ports में जाता है वहां से spongosil cavity में जाता है फिर ausculum और पानी बहार इसके जो example है वो है leucosolenia और सारे calcarea group के जो भी species है वो ज्यादा तर इसी type of water vascular system को follow करती है ऐसको नोट टाइप को इसके बाद दूसरी दूसरा type है वो है psychonaut type यह थोड़ा सबसे complex होता है इसके जो cells होते हैं वो ज्यादा specialized होते हैं थोड़े से इसमें जैसे prosopiles पाई जाते हैं और एपोपाई पाई जाते हैं तो इस तरगे के cells इसमें मिलते हैं जो कि हम पो एसकोन में नहीं मिलते हैं इसमें जो course of water current है पानी के circulation का जो वे है रस्ता है वो डर्मल पोर्ट से होते हुए से if currentlink के नालो में आता है अगर आप देख सकते हैं इस फिगर में इनकरनी कनाल से होते हुए फिर ये prosopiles में जाता है और infeliaी आल में जाता है भातरे औरältे में असनुकर को सी क्वीं से पिर ये बास कुलम हुते हुए बहार निगा है तो इस तरगे का जो तो वाटर सर्कुलेटर सिस्टम जिन इंडिविजब्स में जिन स्पीशीज में पाया आता है उसको हम साइकोनॉइट टैप कहते हैं इसका एक्जामपल है स्काइफा जिससे इसको नाम मिला है साइकोनॉइट साइकॉन से तो यह दूसरे टैप का आपका वाटर वैस्कुला स सिस्टम है तीसरे जुन सबसे कॉमपलेक्स किसम का वाटर वैस्कुला सिस्टम है है यह थोड़ा सा कॉमपलेक्स होता है और इसकी जो सर्फेस इरिया होती है वह बहुत ज्याधा होती है उनके मुकाबले तो अगर हम देख़ेंगी दिक सा ren माता किसमें नहीं होता है उसके बाद प्रोसफाल में घ्राइन होता है पानी के मौमेंट को बढ़ाना उसके मूमेंट को कंतिन्यू करे रखना तो फ्लैजिलेक्ट चेम्बर में आता है फिर ऐपोपाइल में आता है और उपलापत होगा उस स्पीशीज के अंदर है तो फिर एपोडस में जाएगा फिर एक्स करेंट कैनाल में जाएगा जाएगा और तब था होते व और यह बहुत कॉंप्लेक्स किसम का है तीनों मैसे सबसे कॉंप्लेक्स किसम का जो वाटर वैस्कुल सिस्टेम हो यह है अगर हम एक सिंपल एनाटोमी देख लें स्पॉंज की तो हम देखते हैं कि बीचों बीच इसके जो है एक कैविटी उपलब है और इसके बाद अगर हम एक इंटरसेक्शन कर्यां और उसका एक बड़ा सेक्शन अगर देखें तो हम देखते हैं कि सक्षन का बड़ा करके ने ने कि देखते हैं कि जो को सैल है ko ahnow को इनसे को हम कहते हैं अगर हम बढ़ा करके देखें तो फिसका कॉलर है और कॉलर में जा आगे देखेंगे तो इसमें फ्लेजला या फ्लेजल फाइबल्स उपलग दोते हैं जो की वाटर करेंट को बनाए रखते हैं तो इस तरीके से हमने देखा कि जो एनाटोमी है एक सिंपल स्पॉंज की वह थोड़ी बहुत कॉंप्लेक्स है लेकिन यह जो है यह बेसिकली एक सिंपल जो एसकॉनाइट होते हैं उनका फ्रुक्शर है उसके बाद अगर हम फंक्शन देखें कैना सिस्टम हमने देखा अलग मुख्य काम होता है कि जो भी नू्ट्रिएंटट्से न उसके वह उसके वह बोजन के थो ही प्रस्पोर्ट करता हे उनको वह उसक्षिप है इसके लबार, respiration में oxygen और carbon dioxide का जो भी उसका intake और outtake जो भी transportation करना है वो भी water के थुरू ही in organisms में होता है excretion में जो भी nitrogenous waste है या facels है जो भी निकालनी होगी उसको वो भी water के थुरू वो निकालता है और ये reproduction में भी मदद करता है क्योंकि ये क्या करता है कि sperms और जो sperms होते हैं उसके sponges के उनको एक जिगर से दूसरी जिगर ले जाने के लिए और होगा कि fertilization ताकि हो सके इसमें ये मदद करता है तो water waste flow system इसलिए बहुत आविशक है polyfaira के लिए polyfairans के लिए क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो इतने सारे इनके physiological systems जो है और productive systems जो है वो इनेवेट हो जाएंगे रुख जाएंगे इसके लावा ये surface area भी बनाता है ये surface area को बढ़ाता है sponges का ताकि water के साँ ज्यादा contact हो सके और जो sponges हैं उनका volume बढ़ सके और उनका surface volume ratio जो है वो fix होना चाहिए और हम कुछ beneficial sponges के बारे में देख लेते हैं sponges का नाम सुनते ही हम लोग sponge कहते हैं आप सबीने देखा ही होगा sponge तो हम लोग dried sponge basically use करते हैं और जो dried sponge होता है वो fibrous collectin होता है बहुत सारे sponges के जैसे sponges हो गया hippo sponge हो गया use sponge हो गया basically ये तीन जो species genus हैं इनके हम use करते हैं sponges को और इसको हम use करते हैं bathing में, polishing में, washing में चाहिए वो car की washing हो या घर की washing हो या दिवार की washing हो या फर्मीचर की हो और scrubbing floors में और bathroom में जो आप scrub यूज करते हैं वो भी scrubbing के लिए साफ करने के लिए यूज करते हैं वो भी sponges का बना होता है यह hard form में भी हो सकता है और soft form में भी हो सकता है यह road करने वाली बात है और कुछ skeletons जो कुछ sponges के जो skeletons होते हैं जैसे कि हम बात कर लें यूग लेक्टला की वो बहुत commercial यूज के होते हैं और उनको हम decorative pieces के रूप में भी करते हैं बर्मुणा में इनका अगर देखें तो बर्मुणा जो कंट्री है वहां पर इनका over exploitation हो रहा है और बहुत ज्यादा मातरा में यह sponges को निकाला जाता है तो students जिस तरह के से आपने देखा कि आज हमने पौरिफेरा करा और पौरिफेरा में हमने उनके जर्रेल करेक्टर्स के बारे में देखा और उनके classification के type के बारे में देखा तो classification बेसिकली हम लोग दो तरह के से कर रहे हैं इसका एक कर रहे हैं स्पिक्यूर्स के business पर और दू आपको जानकारी होनी चाहिए क्योंकि एक इसका करेक्टिस्टिक फीचर है और वाटर करनाल सिस्टिम जैसे मैंने आपको बदाया कि इसको हम तीन टाइप में डिवाइड कर सकते हैं लियुकॉण टाइप है अगर इसके डेटेल्ड अगर आप स्टेड़ी करें तो हम देखते हैं कि इसके अंदर बहुत से टाइप के शैल्स और अन्दर मौझूद होते हैं और dermal pores होते हैं, osculum होता है, जहांसे की पानी बाहर निकलता है और koinocides होते हैं, तो इस तरगे के हम देखते हैं कि इसके अंदर आलोग टैप के cells होते हैं जिनका की एक individual अपना-पना काम होता है तो water vascular system जो होता है, वो porifera के लिए बहुत important होता है क्योंकि अगर water vascular system नहीं होगा, तो porifera के जो nutrients हैं, उनका transportation नहीं हो पाएगा जो excretion निकलना है, वो नहीं निकल पाएगा और जो reproduction में, जो sperm का movement होना है, वो नहीं हो पाएगा तो इस तरीके से हम देखते हैं कि porifera पूरी तरीके से, क्योंकि यह marine है purely aquatic है और mostly marine है और यह पूरी तरीके से पानी पर निर पर है, अपने nutrition के लिए, अपने reproduction के लिए और अपने जितनी भी physiological उसके काम होते हैं, चाहे उसके nutrients का circulate करना हो, ट्रांसपोर्ट करना हो या उसका respiratory system हो, oxygen ले जाना हो, carbon dioxide निकालना हो बाहर तो यह जो भी चीजे हैं, यह सारी औसकुला और औसकुलम के बीच में ही यह होता है, पानी इन होता है औसकुला से और जर्मल पोर्ट से, और उसके बाद आउट होता है औसकुलम से, इसी दौरान जो होता है, यह पूरे का पूरी cycle चलती है, तो इसलिए water अगर ना हो, तो इसको हमने classify किया है, और यह किस इनका जो in current का जो water का जो path होता है, किसी भी type में, कि जब यह water flow करता है, तो यह किस way को यह adapt करता है, कौन से रस्ती जाता है, कौन कौन सी जगह उपर यह पानी होता हुआ, बाहर को निकलता है, और में इन के functions क्या हैं, और इसमें जो classification हैं, वो ज्यादा typical नहीं हैं, क्योंकि classification हैं basically दो type से कर रहे हैं, या तो specules की basis पर कर रहे हैं, या फिर water canal system की basis पर कर रहे हैं, तो इस तरीके से हम उसको दो ही तरीके से classify कर रहे हैं, या तो type of specules की basis पर, या type of water canal system की basis पर, तो polyphorite बहुत important और शुरुवाती एक phylum है, इसके of organizations शुरू होती हैं, और ये एक अकेला ऐसा member है अपनी kingdom में, जो की पूरा पुरस होता है, जिसके नाम पर पौरी फिरा पढ़ गया है, क्योंकि ये पूरस होता है, पुरी पौरी में इसके छेर होते हैं, छिद्र होते हैं, इस वैसे इसको हम पौरी फिरा करते हैं, झाल, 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